नहीं, सर्वे तो जो आ रहे हैं वो सब आ रहे हैं और इन मुद्दों पर जिन पर चुनाव लड़ा गया, मैं एक चीज जरूर जानना कहना चाहूंगा कि इन्होंने मुद्दे दिए, हम जनता एक मुद्दा दे रही है कि जो फ्री वाली राजनीति करते हैं, जो फ्री बांटने वाला काम होता है, ये सारे राजनीतिक दलों को बंद करना चाहिए।
सारे राजनीतिक दलों को फ्री की राजनीति नहीं करनी चाहिए।
मैम मैं ये भाजपा से पूछना चाहता हूँ कि अगर इनकी सरकार आती तो क्या सरकारी कर्मचारियों का पेंशन लागू करेंगे या नहीं?
ठीक है, चलिए अब देखिए, वो तो अब वोटिंग हो चुकी है तो अब इस सवाल के कोई मायने नहीं रह जाते हैं। मैं आरएलडी का गेस्ट लेना चाहूंगी, प्रवक्ता है आरएलडी के। आ, ये बताइए आप मुझे रोहित अग्रवाल जी कि जिस तरीके के नतीजे आ रहे हैं, बीजेपी को नुकसान जरूर हो रहा है, लेकिन आपका गठबंधन जीतता हुआ नहीं दिखाई दे रहा।
देखिए, ये Exit Poll है, एग्जैक्ट पोल थोड़ी ना है। दस तारीख तक इंतजार करिए, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता क्या मैं गन्ना भिजवा देता हूं, तब तक एंजॉय करें गन्ना को, दो दिन इंतजार करिए, सरकार गठबंधन की बनेगी।
मतलब अगर आपके पक्ष में नहीं है तो ये Exit Poll है, आपके पक्ष में होता तो ये एग्जैक्ट पोल होता। बद्री नारायण जी, इन आंकड़ों को देखकर आप क्या कहेंगे? बीजेपी को नुकसान हो रहा है, लगभग सौ सीटों का नुकसान हो रहा है, जैसा कि हम लोग आकलन भी कर रहे थे।
देखिए, नुकसान तो होना ही था बीजेपी को, लेकिन वो नुकसान इतना ज्यादा नहीं हुआ कि वो उसको सत्ता से बाहर कर सके। तो इसलिए हम लोग कहते हैं कि इसमें डिके तो है उनके वोट में, इरोजन है, लेकिन इतना ज्यादा इरोजन नहीं है कि उनको सत्ता से।
ये योगी के लिए नुकसानदेह माना जाए या मोदी के लिए नुकसानदेह माना जाए?
मोदी तो अभी भी एक फेनोमेना है और हमने देखा कि पहले इलेक्शन शुरू हुआ था मोदी योगी और अखिलेश बार बार उसको योगी के खिलाफ बरक्स बनाना चाहते थे, लेकिन थर्ड फेज आते आते मोदी आई का आइकॉन गांवों में एक तरह हर महिला मोदी, हम मोदी को वोट देने जा रहे हैं, वो योगी के नाम ही नहीं लेती थी।
मतलब जो हम लोग पहले भी बात कर रहे थे कि महिला एक बहुत बड़ा फैक्टर बनेगी, क्योंकि महिलाओं की जो मोदी के लिए जिसे कहा जाए दीवानगी है, वही फायदा पहुंचा रही है बीजेपी को।
इस इलेक्शन में वॉइसलेसनेस बहुत इंपॉर्टेंट है।
लेकिन ये जो विकास का मुद्दा उठाया गया था, कहीं ना कहीं ऐसा लग नहीं रहा कि विकास के मुद्दे पर आपके साथ जनता आई है। मनीष शुक्ला जी, ये तो ब्रांड मोदी है कि आपने चमत्कार किया।
देखिए, दस ब्रांड मोदी किसी दूसरे दल के नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता प्रधानमंत्री हैं, तो उनके नाम पे हमारे सर्व
हर चुनाव आप मोदी को धुरी में रखकर क्यों लड़ते हैं?
आप
आपके मुख्यमंत्री क्यों नहीं लड़ते हैं चुनाव?
नहीं नहीं आप आप
काम तो मुख्यमंत्री को करना है ना।
नहीं, मुझे बोलने का अवसर देंगी तो मैं बोलूंगा, अगर मुझे तीस सेकंड दीजिए।
बिल्कुल।
देखिए, मोदी जी से आपको क्या आपत्ति, आप विपक्ष को क्या आपत्ति? भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नहीं है नरेंद्र मोदी जी, हमारे सर्वोच्च नेता हैं और पूरे
प्रधानमंत्री भी है, देश के लिए भी जिम्मेदारी है उनकी, सिर्फ बीजेपी के लिए नहीं है।
कश, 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 नहीं, अगर अगर देश के लिए जिम्मेदारी है तो यूक्रेन पे भी उनकी निगाहें थी और सभी देशवासियों को वापस लेकर आए। लेकिन मुझे मेरी बात तो कंप्लीट करने दीजिए।
करिए करिए।
देखिए, अभी एक साथी समाजवादी पार्टी के जो आरएलडी के लोग हैं, जो गन्ना भेज रहे थे, मतदान के दिन मतदान न करना, गन्ना एंजॉय करने गए थे क्या जयंत चौधरी? उसी दिन तय हो गई थी कि ये गठबंधन का क्या हाल हो रहा है। उन्होंने हार उसी दिन स्वीकार कर ली थी मतदान न देना ये स्वीकारोक्ति।
मतलब हार स्वीकार कर ली थी गठबंधन ने पहले ही। पंकज जी क्या कहेंगे आप? तो कहीं है ही नहीं, कांग्रेस सात सीटें तीन दशक से है ही नहीं आप कहीं।
सच्चाई यह है कि आज हम सारे लोग जो यहाँ हैं, जो भारत एक राष्ट्र है, एक आधुनिक लोकतंत्र है, वो कांग्रेस की वजह से है। हंस लीजिए, ताली बजा लीजिए, इतिहास इस सच्चाई को कभी नहीं झुटला सकता कि जब अंग्रेजों से हम लड़ रहे थे तो ये लोग तलवे चाट रहे थे, जिसे आरएसएस और बीजेपी के लोग कहते हैं।
लेकिन लोगों देखिए, इतिहास में इतिहास में इतिहास में जिंदा रह के नहीं जिया जा सकता, आगे बढ़ना पड़ेगा। और आज की हकीकत यह है कि आज बीजेपी ही सबसे ताकतवर पार्टी है।
हाँ, तो आज की हकीकत यह भी है कि जनता के शोक को अगर किसी ने शक्ति में तब्दील करने का प्रयास किया है तो वो प्रियंका गांधी और कांग्रेस है। आप भूलिए नहीं, भूलिए नहीं कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश देश का गरीबों में गरीबी जो सूची है प्रदेशों की, उसमें नंबर तीन है, डबल इंजन।
ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।